Hello everyone, welcome to my YouTube channel Train Your Brain. तो आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे historical development of roads, मतलब जो रोड्स का कंस्ट्रक्शन था, जो डेवलपमेंट था, वो वर्ल्ड में कैसे स्टार्ट हुआ, तो इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्टिंग होती है Roman Roads से और उसके बाद में Tresaguet, Metcalfe, Telford, Macadam. तो जितने भी कंस्ट्रक्शन है सबके बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि एग्जाम में इससे क्वेश्चन आते हैं, इनका सीक्वेंस पूछा जाता है, इनकी कुछ प्रॉपर्टीज पूछी जाती हैं। तो यहाँ पे वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक देखना, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको देखने को मिलेंगे। So let's start the video. सबसे पहला हम बात करेंगे Roman Roads की। देखिए, रोमन एरा के टाइम पे जो Roman civilisation थी, उस टाइम पे जो रोड्स का मेनली कंस्ट्रक्शन होता था वो स्टोन से होता था। जो भी स्टोन के ब्लॉक्स होते थे उन्हीं को डायरेक्ट प्लेस किया जाता था और उससे सड़कें बनाई जाती थी। ठीक है, तो यहाँ पे जो फीचर्स देखेंगे अगर Roman Roads की, तो सबसे पहला फीचर था कि ये direct straight regardless of gradients, कोई भी ग्रेडियंट नहीं होता था, सीधे सीधे स्ट्रेट होते थे। मतलब ग्रेडियंट मतलब कोई भी समित कर्व या वैली कर्व, इसके अलावा जो रूलिंग ग्रेडियंट, मैक्सिमम ग्रेडियंट या फिर एक्सेप्शनल ग्रेडियंट, जितने भी ग्रेडियंट होते हैं किसी तरह का कोई ग्रेडियंट नहीं था, डायरेक्ट स्ट्रेट थी। अब इसके बाद जो दूसरा फीचर होता है कि सबसे पहले हम जो सॉफ्ट सॉइल होती है उसको रिमूव करते हैं और उसके बाद जो भी एक हार्ड स्ट्रेटम मिलेगा उस हार्ड स्ट्रेटम पे हम डायरेक्ट स्टोन्स को प्लेस करते थे। तो हम कह सकते हैं कि सॉफ्ट सॉइल को पहले रिमूव किया जाता है, उसके बाद में जो हार्ड स्ट्रेटम मिलेगा उस पर डायरेक्टली जो भी ब्लॉक्स हैं हमारे स्टोन के उनको प्लेस किया जाता है। ठीक है, अब तो यहाँ पे याद रखने वाली बात यह है कि इनकी जो थिकनेस थी, पेवमेंट की जो थिकनेस थी वो पॉइंट सेवन फाइव से लेकर वन पॉइंट टू मीटर्स तक की थी, मतलब सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर से लेकर वन ट्वेंटी सेंटीमीटर या फिर कहें। ठीक है, तो इसको याद रखना है। और इसके बाद में अगर बात करें, wearing course होता है, जो सबसे टॉप की जो सरफेस होती है वो कैसे होते हैं, ड्रेस्ड स्टोन होते थे, मतलब अच्छे से उन्हें ड्रेसिंग की जाती थी और उसके बाद में लाइम मोटार से मिक्स करके उनको प्लेस किया जाता था। तो यहाँ पे जो याद रखने वाली बातें बस यही है कि सबसे पहली जो स्टोन से मिलकर बनती थी सड़कें, इसके बाद में स्ट्रेट होती थी, और तीसरी थी कि जो इनका साइज है, मतलब इनकी जो पेमेंट की जो थिकनेस है 75 सेंटीमीटर से 120 सेंटीमीटर। अब देखिए यहाँ पे एक पिक में आप देख सकते हैं कि सबसे पहले जो पिक है इसमें डायरेक्टली जो बड़े बड़े स्टोन्स दिख रहे होंगे स्ट्रेट लाइन में है, तो इस तरह की सड़कें बनती थी। अब यहाँ पे क्रॉस सेक्शन दिया हुआ है, क्रॉस सेक्शन में सबसे पहले ऊपर आपको दिख रहे होंगे बड़े बड़े स्टोन्स हैं ये वाले। इसके बाद में ये जो विड्थ है, पेमेंट की विड्थ है 2.2 से 2.5 मीटर्स तक की थी। और ये जो बड़े वाले स्टोन्स हैं इनका, इनकी जो थिकनेस है यहाँ से ये वाली थिकनेस है 10 टू 15 सेंटीमीटर। इसके बाद में बीच में इस वाले पार्ट को क्या किया गया है, लाइम कंक्रीटिंग की गई है। उससे नीचे वाले पार्ट में ब्रोकन स्टोन्स हैं और साइड्स में कर्व स्टोन लगाए गए हैं और सबसे नीचे बड़े बड़े स्टोन्स हैं। फिर सब उसके नीचे भी सब ग्रेड है जो कि टेन टू ट्वेंटी सेंटीमीटर का है। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे Tresaguet Construction. देखिए जो Pierre Tresaguet थे 1716 से लेकर 1796, ये इनकी लाइफ टाइम दिया हुआ है। इसके बाद में देखिए 1764 में फ्रांस में 1764 के टाइम पे फ्रांस में ये कंस्ट्रक्शन कर रहे थे सड़कों का। तो इनके जो कंस्ट्रक्शन का मेन फीचर था वो देखिए यहाँ पे इनकी जो थिकनेस थी, पेवमेंट की जो थिकनेस थी वो 30 सेंटीमीटर थी। अभी हमने रोमन के टाइम पे देखा था कि 75 से लेके 120 सेंटीमीटर की थिकनेस थी, बट अब क्या हो रहा है कि 30 सेंटीमीटर काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो चुकी है थिकनेस। तो ये काफ़ी एक मेन एडवांटेज था। यहाँ पे क्या है, आपकी कॉस्ट भी रिड्यूस हो चुकी है 30 सेंटीमीटर। अब इसके बाद जो दूसरा अब इसके बाद जो दूसरा मेन फीचर था वो ये था कि जो ड्रेनेज सरफेस है, मतलब जो ऊपर हमारी जो टॉप सरफेस होती है पेमेंट की, वहाँ पे जो वाटर फिल हो जाता है उसके ड्रेनेज के लिए इन्होंने एक प्रॉपर फैसिलिटी प्रोवाइड की हुई है, ठीक है। तो कह सकते हैं कि इन्होंने जो ड्रेनेज के लिए और जो सबग्रेड में जो मॉइस्चर होता है उसके ड्रेनेज के लिए एक प्रॉपर फैसिलिटी प्रोवाइड की है, यानी कि उस पर एक ज़्यादा ध्यान दिया हुआ है। तो यहाँ पे दो बातें हम कह सकते हैं कि सबसे पहले इनकी जो पेमेंट की थिकनेस थर्टी सेंटीमीटर थी और इन्होंने ड्रेनेज पर ज़्यादा ध्यान दिया है। तो याद रखने वाली ये दो बातें हैं। अब इनका क्रॉस सेक्शन देखें, जो ड्रेनेज के लिए स्लोप दिया हुआ है इस तरह का, शोल्डर का स्लोप है वन रेशियो ट्वेंटी का। तो जो पेमेंट की जो टोटल थिकनेस है वो है टू पॉइंट सेवन मीटर्स की, ठीक है। अब इसके बाद में बीच में देखेंगे ब्रोकन स्टोन्स हैं और सबसे नीचे क्या है लार्ज फाउंडेशन स्टोन है। नेक्स्ट देखेंगे Metcalf Construction. देखिए जिस टाइम पे Tresaguet फ्रांस में वर्क कर रहे थे उसी टाइम मेटकाफ जो थे इंग्लैंड में काम कर रहे थे, ठीक है। इंग्लैंड में इनका जो टाइम पीरियड था सेवनटीन सेवेंटी से लेके एटीन टेन तक, एडी की बात कर रहे हैं, अभी बाद की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे इनका जो टोटल कंस्ट्रक्शन था वो 290 किलोमीटर्स का था कंस्ट्रक्शन, जो 290 किलोमीटर की रोड बनाई थी। अब इनका क्रॉस सेक्शन देखेंगे यहाँ पे। सबसे पहले देखिए स्लोपिंग वियरिंग सरफेस, सबसे जो ऊपर की जो सरफेस वियरिंग है उनका स्लोप था वन इन फोर्टी फाइव सेंटीमीटर का, ठीक है। उसके नीचे क्या था, ब्रोकन स्टोन थे एट सेंटीमीटर के, फिर उसके नीचे लार्ज स्टोन थे सेवनटीन सेंटीमीटर थिक, ये वाले देखिए लार्ज स्टोन है। सबसे नीचे क्या है, सब ग्रेड है आपकी, ठीक है। साइड में ड्रेनेज है यहाँ पे। अब अगला देखेंगे Telford Construction. टेलफोर्ड ने देखिए अब यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे टेलफोर्ड की केस में। टेलफोर्ड ने जो सबसे ऊपर की जो बियरिंग सरफेस होती है, बियरिंग सरफेस जो थी वो फोर सेंटीमीटर थिक प्रोवाइड की थी। इसके अलावा cross slope था इनका वन इन फोर्टी फाइव का। अब जो थिकनेस थी यहाँ पे, जो सबसे ज़्यादा याद करने वाली बात है कि जो फाउंडेशन स्टोन की जो थिकनेस थी वो वेरी कर रही थी, कहाँ से, सेवनटीन सेंटीमीटर एज पे और ट्वेंटी टू सेंटीमीटर सेंटर पे। ये बात आपको याद रखनी है कि टेलफोर्ड के टाइम पे जो पेमेंट की जो थिकनेस थी वो वेरी कर रही थी इस तरह से, ठीक है। जो एज पे कितनी थी 17 सेंटीमीटर और मिड पे कितनी थी 22 सेंटीमीटर। इनका क्रॉस सेक्शन देखेंगे यहाँ पे, सबसे टॉप जो सरफेस है 40 M M gravel wearing course है, 40 एम एम मतलब 4 सेंटीमीटर। उसके नीचे के जो ब्रोकन स्टोन है 50 एम एम के हैं, उसके नीचे जो थोड़े और बड़े स्टोन है 100 एम एम के, और जो सबसे नीचे सबसे बड़े बड़े स्टोन्स हैं 180 एम एम के। अब लास्ट वाला देखेंगे Macadam Construction. अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा था कि जो फाइनल जो एंड का एरा आ चुका था, मॉडर्न टाइम आ चुका था, वहाँ पे जॉन मैकेडम जिनका लाइफ टाइम दिया है 1756 से लेके 1836, इन्होंने एकदम नया आइडिया दिया हुआ है यहाँ पे। इन्होंने बताया कि अभी तक जितने भी हम कंस्ट्रक्शन कर रहे थे वो हम बड़े-बड़े ब्लॉक्स को लेके कर रहे थे, मतलब स्टोन के जितने भी बड़े-बड़े ब्लॉक्स थे उनको कंसीडर करके कर रहे थे, बट बड़े-बड़े स्टोन्स की हमें कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है सड़कों में।
सड़क बनाने के लिए हमें किसी भी बड़े ब्लॉक की रिक्वायरमेंट नहीं होती, इन्होंने ऐसा बोला। तो इन्होंने सजेस्ट किया कि जो भी हमारे पास स्टोन्स होंगे उनका साइज 5 सेंटीमीटर से कम होगा और थिकनेस होगी 10 सेंटीमीटर की। इन्होंने कहा कि 5 सेंटीमीटर से ज़्यादा के स्टोन हमें लेने ही नहीं है। तो इनके केस में जो याद रखने वाली बात यही है कि इन्होंने सबसे ज़्यादा फोकस किया था स्टोन्स के ऊपर कि स्टोन का साइज़ कितना होना चाहिए, 5 सेंटीमीटर मैक्सिमम, 5 से ज़्यादा नहीं जाएगा, पहली चीज़। तो दूसरी चीज़ थी इन्होंने ध्यान दिया किस पे, कॉम्पैक्शन पे। ठीक है, कॉम्पैक्शन पे ध्यान दिया। इसके अलावा सबग्रेड के ड्रेनेज पे, और जो cross slope था इसलिए इन्होंने दिया वन इन थर्टी सिक्स का cross slope दिया वन इन थर्टी सिक्स, जिससे कि ड्रेनेज अच्छे से हो सके। अब इसके बाद इनके एक और जो मेन पॉइंट था वो ये था कि देखिए यहाँ पे जो थिकनेस थी 25 सेंटीमीटर। अभी हमने पिछले केस में क्या देखा कि जो थिकनेस थी वो वेरी कर रही थी। टेलफोर्ड के केस में हमने क्या देखा कि जो थिकनेस थी वो वेरी कर रही थी कहाँ से, एज से सेंटर तक वेरी कर रही थी। बट इन्होंने क्या किया कि एज पे और मिड पे हर जगह थिकनेस सेम रहेगी 25 सेंटीमीटर की। तो यहाँ पे हम डायग्राम में देखेंगे, सबसे ऊपर देखिए टॉप पे जो हमारे पास है स्टोन्स, इस वाली लेयर में आप देखेंगे इनका जो साइज है 1.9 सेंटीमीटर की सीव से पास होंगे। इसका मतलब इनका साइज होगा 1.9 सेंटीमीटर का, सबसे छोटे स्टोन्स हैं। और इनका जो साइज, इनकी जो थिकनेस है, जो लेयर की ये जो थिकनेस है आपकी, ये है 5 सेंटीमीटर। यहाँ पे लिख लेता हूँ 5 सेंटीमीटर। अब इनके जो नीचे वाले हैं ये देखिए इससे थोड़े से बड़े हैं, इनका जो साइज है 3.75 सेंटीमीटर सीव से पास हो रहे हैं। इनका मतलब इसका जो साइज है 3.75 सेंटीमीटर है और इसकी जो थिकनेस है वो है 10 सेंटीमीटर। यहाँ पे लिख लूँगा मैं 10 सेंटीमीटर। अब इससे जो नीचे वाले और भी बड़े बड़े हैं जिनका साइज है हमारा 5 सेंटीमीटर, क्योंकि ये 5 सेंटीमीटर की सीव से पास हो रहे हैं और इनकी जो थिकनेस है 10 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे ऐड करेंगे टोटल 25 निकल के आएगा। ठीक है, तो हमारा जो पेमेंट की जो टोटल थिकनेस है वो 25 सेंटीमीटर है। और विड्थ कितनी है, पेमेंट की विड्थ है 4.5 मीटर। इसके अलावा cross slope है 1 इन 36। तो यहाँ पे सारे कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करना और दोस्तों में भी अपने शेयर करना। इसके अलावा मैंने बिल्डिंग मटेरियल के कुछ लेक्चर्स अपलोड किए हुए हैं एमसीक्यू की फॉर्म में, अगर आपने नहीं देखे तो उन्हें भी जाकर देख लेना। वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनको देखने से आपके क्या होगा, जो टॉपिक है उनका भी रिवीजन हो जाता है। क्योंकि मैं सारे क्वेश्चन को डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ, तो जितने भी टॉपिक के क्वेश्चन कराएँ वो सारे अच्छे से आपके कवर हो जाएंगे और रिवीजन उनका अच्छे से हो जाएगा। तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे भी नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। So thank you for watching my video.